हाय गाइस गुड मॉर्निंग कैसे हो आप सब? एंड आई होप कि आप बहुत अच्छे होंगे। तो सुबह सुबह गुड मॉर्निंग विश कर रही हूँ, क्योंकि जब आप मेरा वीडियो देख रहे होंगे ना, तब शायद गुड मॉर्निंग ही होगा। तो अभी क्योंकि इवनिंग से मैंने रूटीन शुरू किया है, थोड़ा बहुत दिया जला लिया एंड उसके बाद यहाँ पर मैं आ गई हूँ बनाने के लिए ध्यान के डिमांड पर noodles. तो ध्यान काफ़ी दिनों से मुझे कह रहा था कि मम्मा मुझे बना दो। वैसे दोनों बच्चों में से किसी को उतना पसंद नहीं आता, बट थोड़ा ध्यान जो है वो खा लेता है। नीरव को बिल्कुल पसंद नहीं है। तो उसके बाद यहाँ पर मैंने onion and capsicum carrot chop कर लिया है। फ़िलहाल मेरे पास वेजिटेबल्स में यही थे तो मैंने यही किए। अगर कैबेज एंड मशरूम होता तो थोड़ा और अच्छा होता, बट वो दोनों चीज़ें अभी नहीं है मेरे पास। एंड यहाँ पर मैंने ना noodles को बॉईल कर लिया है। इस बार मैंने बहुत ही कम बॉईल किया है। मेरा हर बार नूडल ना ओवर कुक हो जाता है, तो आज मैंने ध्यान में रखा है ये सारी चीज़ों को। एकदम पतले पतले वाले जो noodles होते हैं ना, मुझे वो ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो सारे वेजिटेबल्स को पहले मैं चॉप कर रही हूँ, क्योंकि जो ये चाइनीज़ कुकिंग होता है बहुत ही फास्ट कुकिंग होता है, एकदम हाई फ्लेम पे करना होता है। तो सबसे पहले अनियन में मैंने ना बहुत सारे गार्लिक दिए हैं और उसके साथ ग्रीन चिली, क्योंकि इसमें गार्लिक का फ्लेवर जो है वो बहुत अच्छा लगता है। उसके बाद मैंने चॉप्ड किया हुआ अनियन डाल दिया है। तो अनियन जैसे ही थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन कलर होगा तो मैंने यहाँ पर टमाटो डाल दिया है, ताकि जो टमाटर है ना वो थोड़ा सा गल हो, मतलब गल जाए, मतलब थोड़ा सा पक जाए, क्योंकि ऐसा ना मोटे मोटे मुझे पसंद नहीं आते, तो इसीलिए मैंने यहाँ पर सॉल्ट भी पहले डाल दिया ताकि ये जल्दी से एकदम मैश्ड हो जाए। उसके बाद मैं सारा वेजिटेबल्स डालूँगी। यहाँ पर मैंने कैरेट्स डाल दिया है। कैरेट्स को हल्का फ्राई करने के बाद मैं कैप्सिकम भी डाल दूँगी। तो सारी चीज़ें जो है वो हाई फ्लेम पर हो रहा है। एंड मैं थोड़ा सा ना चाइनीज़ भी बनाती हूँ तो इंडियन टच ज़रूर देती हूँ। यहाँ पर मैंने ब्लैक पेपर पाउडर दिया है, हल्दी, धनिया पाउडर, चिली पाउडर, जो बेसिक स्पाइसेस होते हैं वो भी मैंने डाला है, बट बहुत थोड़ा सा डाला है आ, क्योंकि मुझे थोड़ा सा पसंद है इंडियन टच देना। उसके बाद मैंने यहाँ पर बिल्कुल जो लंबे लंबे कैप्सिकम कट किए थे ना वो भी मैंने डाल दिया, उसको भी मैं थोड़ा सा ऐसे भून लूँगी। और उसके बाद ये जो एक मसाला दिख रहा है ना, तो ये भी आया था, मतलब जो हाका नूडल होता है उसमें, और ये एक रेड चिली सॉस आया था। तो वो पाउडर जैसा मसाला था, पता नहीं क्या था वो, उसी के साथ हाका noodles के साथ आया था, तो मैंने पहले ही बॉईल कर लिया। वो वाला क्लिप पता नहीं कहाँ मिस हो गया है, बट हाँ। और यहाँ पर मैं डाल रही हूँ soy sauce, green chilli sauce, red chilli sauce and vinegar. और ये सारी चीज़ें मैं कैंटीन से ही लेकर आई थी, तो आ, सारी बहुत ही अच्छी है क्वालिटी की। और देख सकते हो विनेगर डालते ही कलर बहुत अच्छा आ गया, क्योंकि ये थोड़ा सा ना थिक विनेगर है। इससे पहले मैं लेके आई थी ना बहुत ही पतले वाले थे, तो इससे कलर बहुत अच्छा आ जाता है। और उसके बाद मैंने यहाँ पर डाल दिए हैं बॉईल किया हुआ noodles, और उसके बाद इनको थोड़ा हम इस तरीके से टॉस कर लेंगे, ध्यान देते हुए ये ना कि पूरा टूट जाए। और बहुत ही अच्छा बना था, बच्चों को इवनिंग में खाए बहुत ही ज़्यादा मज़ा आया। और स्पेशली ध्यान को, नीरव तो थोड़ा सा खाया उसके <laughs> बाद न उसे उतना अच्छा नहीं लगा, बट इसमें मैंने वेजिटेबल रखे थे ना तो उसको फ्राइड राइस थोड़ा सा मैंने खिला दिया। और उसके बाद थोड़ा और टेस्ट बढ़ाने के लिए बटर डाल देना है। बटर डालते ही बहुत अच्छा टेस्ट इसका आ जाता है, तो आप ज़रूर ट्राई करना बटर डाल कर। और उसके बाद इसको आप केचप के साथ या फिर किसी भी चटनी के साथ खा सकते हो। हस्बैंड को मैंने दिया, हस्बैंड को केचप के साथ ज़्यादा पसंद आता है। तो हस्बैंड की थोड़ी तबीयत अभी सही नहीं है, तो इसीलिए अभी उनके लिए मैं, मैंने कहा पहले दे दूँ।
ना ही तो मेरे को टेस्ट का पता चल रहा है, न स्मेल का। ये क्या खा रहा हूँ समझ में खाली नमक, मीठा और कड़वा, और कुछ नहीं पता चल रहा दोस्तों।
तबीयत थोड़ा तबीयत ज़्यादा तबीयत अभी थोड़ा ख़राब है ना।
अभी देखो जरा,
आ रही है स्मेल अभी?
कुछ नहीं पता चल रहा मैं क्या खा रहा हूँ।
अभी थोड़ा सा टेस्ट हस्बैंड का ना उड़ गया है,
खाना नहीं है।
स्पाइसी थोड़ा ज़्यादा हो गया ना बच्चों के अकॉर्डिंग।
मस्त लग रहा है, अच्छा लग रहा है।
लुक वाइज कैसा लग रहा है? लुक वाइज इसमें मशरूम डलता, कैबेज डलता तो और ज़्यादा डिलीशियस बनता, बहुत ज़्यादा। लेकिन वो मतलब दो चीज़ मिसिंग है इसमें।
खट्टा भी लग रहा है।
खट्टा विनेगर से हुआ, हल्का सा विनेगर डालो। सो, अभी मैं भी थोड़ा ट्राई कर रही थी और सच बताऊँ गाइस बहुत यम बना था। इसके साथ मैंने सोचा था कि मोमोज़ वाला चटनी बनाती, बट टाइम नहीं था तो मैंने झटपट बना दिया इस तरीके से ही। <laughs> तो यहाँ पर थोड़ा सा हस्बैंड को मैं ज्ञान दे रही हूँ, ऐसा होता, ऐसा डाल देती, ऐसा डाल देती, मशरूम डाल देती तो और टेस्टी होता। हस्बैंड कह रहे हैं अच्छा किया मशरूम नहीं डाला क्योंकि हस्बैंड को पसंद नहीं आता, बट मुझे मशरूम हर चीज़ में अच्छा लगता है। उसके बाद मैंने आज इवनिंग में थोड़ा सा क्विक सा शावर लिया और उसके बाद नीरव को मैंने बोल दिया फटाफट से होमवर्क लेके बैठ जाओ। तो अभी मेरा कहीं पे भी पता नहीं क्यों आज मेरा मन नहीं था कि मैं बाहर जाऊँ कुछ भी करूँ, तो मैं नहा के आने के बाद से ही नीरव को बोली कि पढ़ लो। आजकल अभी ना जो मानसून का जो वेदर है ना तो बहुत ज़्यादा स्वेट होता है, तो ऐसा लगता है इवनिंग में दोबारा नहा लो। डेली नहीं बट कभी कभार मैं इवनिंग में भी नहा लेती हूँ, तो इससे थोड़ा सा अच्छा फील होता है क्योंकि वॉकिंग करके स्पेशली जब आती हूँ ना तो बहुत ज़्यादा स्वेट आता है। तो यहाँ पर नीरव का सारा दिन का जो भी स्कूल में पढ़ाई हुआ वो सारी चीज़ें चेक कर रही हूँ। उसके बाद वो कुछ पूछ रहा था और यहाँ ध्यान को देखो कैसे थोड़ा सा पढ़ा और देखो निकल लिया, वो पतली गली से निकल लिया। <laughs> उसका ऐसे ही रहता है, मतलब पढ़ाई से मतलब भागता रहता है। लेकिन मैं भी कहती हूँ चलो कोई नहीं अभी छोटा है तो उसके पे ज़्यादा प्रेशर नहीं डालती हूँ। हाँ थोड़ा देर उसको बोलती हूँ एटलीस्ट धीरे धीरे हैबिट जो है उसकी बिल्ड होगी। हालांकि नीरव इसके मामले में बिल्कुल अलग है, नीरव को आप जितना देर पढ़ा लो बैठ के आराम से पढ़ लेता है थोड़ा, लेकिन ध्यान दस मिनट से ज़्यादा आप उसे नहीं पढ़ा सकते हो। उसके बाद ये एरिया को मैंने दो दिन से बिल्कुल भी आ, कुछ भी नहीं किया, तो इतना गंदा हुआ पड़ा है ना कि मतलब बता नहीं सकती हूँ, मैं रिकॉर्डिंग भी नहीं करना चाहती थी। आज मेरा घर कैसी हालत में है। अभी स्पेशली जो ये मानसून का वेदर चल रहा है ना तो इवनिंग में क्या हुआ, कपड़े को मैं छोड़ दिए तो उस वजह से थोड़ा सा और गीला हो गया। तो अभी आप देखोगे पूरे घर में ना कपड़े फैले हुए हैं और यहाँ पर मुझे फ्रिज पे थोड़ा सा कुछ गंदा लग रहा था तो मैंने उसको भी क्लीन किया। और ये सारे मेरे मैग्नेट्स जो मैं गोवा से लेकर आई हूँ और शिमला का भी है, तो वही सारी चीज़ों को मैं अभी फिर से अरेंज कर रही थी, हटा हटा के करना पड़ता है। और उसके साथ साइड में देख सकते हो बच्चों का टॉयज़ जो है वो रखा हुआ है। उसके बाद मैंने यहाँ पर आ, मतलब घर की हालत देखो, <laughs> मैं रिकॉर्ड नहीं करना चाहती थी बट फिर मैंने कहा ठीक है यार, थोड़ा सा मतलब रियलिटी भी दिखाना ज़रूरी है। मैं जो भी होती ना, मैं वही सारी चीज़ें दिखाती हूँ, कुछ एक्स्ट्रा ऐसे वीडियोस के लिए नहीं बनाती हूँ, मैं नहीं दिखाती हूँ। जो मेरी लाइफ रूटीन है वो वही चीज़ें शेयर करती हूँ। तो जो काम होता है डस्टिंग वगैरह मैं मोस्टली वो मॉर्निंग में ही करती हूँ। मॉर्निंग में अलग एनर्जी होती है, बट अगर बहुत ज़्यादा घर गंदा है, कंडीशन ख़राब है, तो मैं वो इवनिंग में भी कर लेती हूँ। तो घर में पूरे कपड़े हस्बैंड ने जैसे तैसे फैला दिया था, बाहर बारिश होने लगी थी तो तो वही सारी चीज़ अरेंज करी। और ये रहा हस्बैंड का यूनिफॉर्म, तो इसको भी मैं रख दूँगी। अभी न्यू ऑर्डर किए थे ये आ, मतलब उन्होंने एयरफोर्स का जो यूनिफॉर्म होता है ना, तो वही। अब उन्होंने सोचा कि सर्विस का अभी दो साल बचा है तो
तूने कर दिया ना?
नहीं मम्मा।
नया मंगवा लेते हैं।
तूने किया ना? किसने किया? सच सच बता दो, फिर मैं उसको टॉफी दूँगा अगर सच बोलने पे।
मम्मा मैं किया हूँ।
देखो तो नीरव को मिलेगी टॉफी।
ये मुझे मिल गई।
अपने भाई का फटाफट करके आ गया। ये लो मम्मा देखो चीकू ने कर दिया, खुद किया। और, और मैं पता है गाइस, हाँ ठीक है गाइस, मैं पता है क्या बोलती हूँ, बच्चों को ब्लैकमेल करती हूँ, कहते जो सच बोलेगा ना उसे चॉकलेट दूँगी, जो मतलब सच बोलने पे आपको ना कुछ ना कुछ मिलेगा, और जो सच बोलेगा उसे बिल्कुल डांट नहीं, कोई पिटाई नहीं।
देखो गाइस न्यूटेला न्यूटेला।
और मैं ऐसा करती भी हूँ, फॉलो भी करती हूँ। तो ये लोग ना मतलब सच फिर बोल देते हैं। <laughs> नीरव अभी सारे करते है सच बता दो बेटा, सच बोल दिया।
सो, उसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा हस्बैंड का देखो। <laughs> तो हस्बैंड गाना गाने लगे यहाँ पे। तो अभी हस्बैंड बना रहे कैरमलाइज खीर। तो यहाँ पर जो शुगर है ना उसको कैरमलाइज करके डालते हैं तड़का जैसे खीर में। तो वही वो मतलब बना रहे थे ना, मैं रिकॉर्डिंग नहीं करी, बट हाँ हस्बैंड थोड़ा सा इस तरीके से बनाए थे रात में खीर। तो क्योंकि ध्यान को ना कभी कभी मन होता है खीर खाने का, तो हस्बैंड यूँ तुरंत उठ जाते हैं, बच्चे के लिए एनर्जी फट से आ जाता है। <laughs> तो क्योंकि ध्यान वैसे भी थोड़ा कम खाता है और जब बोलता है तो हम बड़े खुश होते हैं। तो यहाँ पर मैंने ना आ, ऑयल में ना अनियन भून लिया था। ऑयल इसी कढ़ाई में मैंने ऑयल डाल के, जीरा डाल के अनियन को भून लिया। उसके बाद जो भी बेसिक मसाले होते हैं वो डाल दिए थे। और मैंने बेसन भी डाला था, आपने देखा हो अगर एक से डेढ़ चम्मच बेसन डाला था। एंड उसके बाद ये टमाटो प्यूरी डाल दिया है, जिसमें गार्लिक जिंजर है, जीरा, ब्लैक पेपर, लौंग, ये सारे मसालों को मैंने ग्राइंड कर दिया था। और बहुत ही अच्छा मतलब बना था सब्ज़ी आज का। मतलब इस तरीके से अगर बनाओगे ना आप, आलू फ्राई करके मैं डाली थी तो बहुत डिलीशियस लग रहा था। और उसके बाद सॉल्ट मैंने अभी डाला है। तो सब्ज़ी आज की सच में बहुत ज़्यादा टेस्टी बना था, क्योंकि चने की सब्ज़ी ना अजीब सी बनती है, उसमें बेसन डाल दो तो बड़ा अच्छा थिक ग्रेवी इसका बन जाता है। और जो भी बचा हुआ था ना वो मैं रख दूँगी फ्रिज में। तो उसके बाद ये जो खीर बनाते हैं ना, बड़ा अजीब सा बन जाता है, क्योंकि जब भी हस्बैंड मेरे खीर बनाते हैं तो सिर्फ दूध में बनाते हैं और पूरा मलाई जो होता है वो भर भर के डालते हैं, ताकि बच्चों को अच्छा लगे और थोड़ा सा मेरे बच्चों पे ना फैट आए। सो, खीर खाने के बाद बहुत हैवी हो गया था, किसी का उतना मन नहीं था। तो यहाँ पर थोड़ा सा मैं सैलड बना रही हूँ, क्योंकि चने की सब्ज़ी तो बना था, वो स्पेशली बच्चों के लिए बना था। तो यहाँ पर मैंने ना स्प्राउट जो होता है ना मूंग दाल का, वो डाल दी। इसमें chaat masala, black salt, onion and carrots को मैंने डाल दिया है कद्दूकस करके। आ, क्योंकि अभी मतलब हस्बैंड को मैंने सोचा कि थोड़ा सा दे दूँ कुछ हेल्दी भी सैलड में, और ज़्यादा कुछ उनका खाने का मन नहीं हो रहा था, बट सैलड तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और मेरे पास सैलड में फ़िलहाल यही था, खीरा भी नहीं था। और सबसे पहले ये दे देते हैं हस्बैंड को। अभी थोड़ा सा हस्बैंड का केयर कर रही हूँ, थोड़ा ज़रूरी भी है, क्योंकि मेरे जब मेरी तबीयत ख़राब होती है या मैं बहुत जब स्ट्रेस में होती हूँ तो हस्बैंड मेरा बहुत केयर करते हैं, तो हस्बैंड के लिए भी बनता है। तो चलो अभी बस आज के <laughs> व्लॉग में इतना ही था।